नमस्कान मानस में श्रावली नोजनेशन मैं आप सभी का बहुत-बहुत स्वागत करता हूँ बड़ी कबर आ रहे है राहूल गांधी से जो राहूल गांधी अभी उजबेकस्तान गहते और वहाँ पर कैसे भारत बिरोधी डील करके आए है आपको दिखाने जा रहे है इस वीडियो में और सुप्रिम कोर्ट भी कई मामलों में जब हैरान रहता है आज वीब कुछ ऐसा ही हुआ है आपको दिखाने जा रहे हैं बिल्कुल वही चीनी MOU जैसे हुआ था उसके बाद सुप्रिम कोर्ट ने क्या कुछ कहा था कि क्या कॉंगेस पार्टी आ किसी पार्टी और एक देश के बीच में कौन सा समझाता हो सकता है तो आखिरकार राहुल गांदी ने उजबेकिस्तान में जाकर समंता और सोरोष से कौन सी ऐसी डील की है जिससे सुप्रिम कोर्ट भी बहुत चक्का हो जाएगा दिखाते हैं आपको इस वीडियो में आपसे अंडूर्ट करेंगे पूरी वीडियो को देखिएगा और राहुल गांदी का ये जो क्रत्य है जो एक कर्म है वो उस्पदान मंत्री बनने के लिए पूरी तरह से देश की अकंड़ता आप दावा पर लगा रहे हैं वीडियो के कमेंट बॉक्स में प्रतक्रिया चरो देजेगा और वीडियो को लाइक शेर जोरो करेगा राहुल गांदी अचानक से बिना किसी को बताए उजे बेकिस्तान पहुँच गया जहां वो समन्था पावर से मिला समन्था पावर के बारे में सुनेंगे आपके होस उड़ जाएंगे समन्ता पावर अमेरिका के एक बदनाम पत्रकार और डिप्लोमेट है जो अमेरिकी सरकार की शेह पर बिकास सील देश में आबेवस्था फैलाने, सत्ता पल्टने और ग्रहियुद दसी स्थती लाने के लिए बिचावलिये का काम करती है उससे राहुल गांधी यहाँ पर जाकर मिला है यह समन्ता पूर्व में भी अपरीकी देशों लीविया, सीरिया, आद की बदहाली में इसका अपना योगदान राह है इसके लामा राहुल गांधी वहाँ चार सरोस के टीम से भी मिला है आपको दिखाएंगे भारत में सत्ता पलटने के लिए किसी भी हद तक कैसे राहुल गांधी जा सकते हैं उसका सबसे अनूठा उदार और ये एक स्ट्रिंग ऑपरेशन ही है जो हम आपको दिखाने जा रहे हैं माने कि अब सत्ता पाने की बेचैनी इतनी बढ़ गई है कि विदेशी तक्तों से हाथ मिलाने को तयार है गांधी परिवार भार में गई सत्ता, मात्र सत्ता के लिए देशब्रयोदी की तक्तों से हाथ मिलाएंगे अब हद तो हो गई है कि पूर LTS से बाहर ही नहीं आ पा रही गांधी परिवार उसे इस बात पर हैकीन ने कर पाना मुस्किल हो रहा है कि सत्ता हमारे पास नहीं है ये कैसे हो सकता है कि हमारे परिवार से बाहर का कोई आदमी सत्ता समाले हुआ है देश के सामने ना तुम कुछ हो, ना मोदी, देश से बढ़कर कुछ नहीं है, देश है तो सब कुछ है, जो इसके खिलाब जाएगा, जनता उसी की जगए, उसको कही नगा, उसकी जगए सही दिखाएगी, देश के बुरुत जाकर राहुल गांधी अब अपनी दिखोद रहे हैं, अच्छा तो होता, राहुल गांधी उस पिकिस्तान में इस समन्ता पाउर से मिलने गया था, ये उबामा के लिए काम करती है, इन लोगों ने लीबिया, सीरिया, यमन में सिविल अन्रेस्ट करवाया था, उबामा के रहते जिसके बाद वो देश के आज एर रिस्ट देश बन गया कहीने कहीं बात करें, अब ये हैनरी, किसिंजर और सोरोस के लिए काम करती है, ये लोग हुमन राइट्स के नाम पर मिलिटरी इंटर्वेंशन करवाने को जाने जाते हैं, कई देशों में ये पिछले साल भारत में भी आई थी और हुमन राइट के नाम पर अमेरिका के तरफ से, क्योंकि इसे बाइटन ने उनाटन स्टेट्स एजेंसी पॉर इंटरनेशनल डेवलेप्मेंट का अड्मिस्टेटर बनाया हुआ है, इन लोगों को काम कराकर ये अरेश कराकर कहीने कहीं, पूरी तरह से ये गेम चेंज करती है, राहुल ग ही तूर्कित तयार हुई है, क्योंकि रजीम चेंज वाले मोदी को किसी भी कीमत पर हटमाना चाहते है, क्योंकि मोदी ने आयल, फार्मा और हतियारों तीन लाभी को नाराज किया हुआ है, आप भूल गया होंगे, लेकिन मुझे याद है, जब मोदी ने कहा था, कि मित्रो आपको नहीं पता मैंने कैसे कैसों से दुस्वनी मोल्डेर की है, जिनका बस चले तो मुझे जिन्दा ना चोड़े, आज मोदी सरकार ने यूवेन के पट्टी के पक्ष में कोई वोट ना दे कर खुद को अबस्टेन रखा है, कई बड़े देश ने भी यही किया है, क्यो मोदी पर तूट पड़ी, कि मोदी ने भारत की बदनामी करवा दिये, बगल के देश भी पट्टी के पक्ष में खड़े हुए हैं, लेकिन भारत नहीं खड़ा हुआ, ये डरपोक मोदी जो मुत्र देश से डर का उसके खलाब नहीं गया, कॉंग्रेस भी खोग कूदी इस मामले में, और हम होते तो हम पट्टी के वपक्ष में ही वोट करते जिससे ये मजह बालों को भड़का से, आपको बता दे, इन सब के बीच में, ओबामा एंड बाइडन गैंग मित्र देश से चिड़ते हैं, खास कर उसके प्रधामंत्री से, ठीक उसी तरह से मोदी से नफ और उन्हें भारत में अपना पालतु चाहिए, जो उनके कहने पर युवेन से लेकर सेक्षन के समय तक उनका पिछलगू बन कर रहा है, राहूल गांदी वही वादा एक बार फिर पूरा करने गया था, और सत्ता में लाओ, उन्हें कहा कि सत्ता में लाओ, और मैं तुम्हा कांड कर लाओ, इसलिए फिर आपको याद दिला रहा हूं, आप तयार रहें, इनकी बातों में आकर भावनों में बैकर सरकार के खिलाब बयान बाजी से बचे, जो चाह रहें, ये आपकी उसी तरह से बिरोध करना चाहते हैं, जैसे ट्रम समर्थक हो गए थे, और आप चनाओं से पहले जो पेकिस्तान की गुप्त यात्रा, मौज मस्ती और सत्ता को फाड फेकनी के साजिस इस कहानी का फुल मसाला है, गांदी परिवार के वारी स्राउड गांदी कोई काम नहीं करते हैं, और नहीं उनका कोई कारोबार है, लेकिन वह चार्टर्ट फ्लाइट से चलते हैं, देश दुनिया की सैर करते हैं, आलिस्तान होटलों में ठायते हैं, आकर इन सब के लिए पैसा कहां से आता है, विदान सबाचनाओं से पहले गांदी परिवार के राजकुमार एक बार फिर विदेश यात्रा से लोट कर आये हैं, इस बार मुस्लिम बहुल दे उजबेकिस्तान को चुना गया, वहाँ एक लड़की के साथ देखे गये, सबसे खास की वहाँ उन्होंने मुदी सरकार को सत्ता में हटाने के लिए साजिस सचने वाली सासन परिवरतन एजेंट समन्ता पावर के साथ बैटक की, यानि मौज मस्ती के साथ मुदी सरकार के ख अगलाब साजिस्त, तो समन्ता पावर से मिलने उजबेकिस्तान गये थे राहुल गांदी, और राहुल गांदी की राजसे में उजबेकिस्तान यात्रा क्यों हो है और अभी क्यों है, खास कर जब विधान सबाचुनाओं का प्रचार चल ना है, और ये चरम पर है, दरसल यह सासन परिबर्थन एजेंट साथ एक गुप्त बैटा करने के लिए उजबेकिस्तान में थी, उनाटन इस्टेश एजेंसी फार इंटरनेशनल डब्डिमेंट की ये प्रचारक, 23 चोविस अक्टूबर को छेत्री कनेक्टिविटी मंत्री C5-1 की अद्रक्षा करने के लि भारत को नीचा दिखाओ, विद्योसों में जाकर भारत बिरोधी लोगों से मिलना और सत्ता की लालच में किसी ब्याग तक गिर जाना, यहीं उनका चरित्र बन गया है, भारत आकर भले ही वो कुली बन जाए, किसान बन जाए, बढ़े ही बन जाए, लेकिन उनकी असली तस जोनो साइड किताब के लिए 2003 में उसे पुरज़त पिसाद पुरसकार मिला था, यह पुरसकार मिलने वाले जो भी हैं, वो सब कहीं न कहीं देश में रहकर देश विरोधी काम करते हैं, उसमें रभीस कुमार को भी यह पुरसकार मिल चुका है, समन्ता पावर भी उसी लिस जिसने लीबिया को अब एक आतंकबादी राज्य बना कर छोड़ दिया है, जोन 2013 में उबामा ने उन्हें संयुक्त राष्ट अमेरिका राजदूत के रूप में न्यूक्त किया था, बराक उबामा का दोहरा मापदन देखिए, भारती मुसलमानों के लिए चिंता जता ही, पूर्व अमेरिकी राजपती बारक आबुमा एक इंटर्वू में कहा था, हिंदू बहुत संक्यक, भारत में मुसलिम अलप संक्यों को कि स्रक्षा की बात करना हाम है, अगर मेरी बात मोदी से होती है, तो मेरा तर्क होता है, एगर आप अलप संक्यों के अधिकारू कुस स्रक्षा नहीं करते हैं तो मुम्किन है कि भाविस्ट में भारत विवाजन बढ़े ये भारत के हितों के उलट होगा उबामा ने एक साल में साथ मुसलिम देशों पर 26,171 बम गिराए थे और अब उनको सांती का नोबल भी मिला यही है उबामा का चरित इनने राज़पसी र का डबल स्टेंडर्ड देखिए इसके बावजूद ओबामा को सांती नोबल कुर्सकार दे दिया इसी ओबामा ने भारत को अलपसंख्यों के एधिकार पर ग्यान दिया ओबामा ने कहा हिंदू उलपसंख्यक भारत में मुस्लिम अलपसंख्यों के सुरक्षा ध्यान देने बड़ी बात यह है कि ओबामा को यह दिब विज्ञान तब आया जब धामंती नरेंद मोदी अमेरिका की राज की आत्रापते समन्ता पावर उसी डीप स्टेट का हिस्सा है जो अपने हितों को साधने के लिए आने देशों के आंत्रिक मामलों में हस्तचेप करने से बाज नहीं आती है लीविया, सीरिया और यमन इसका सफसे अनूठ आउदार समन्ता पावर डीप स्टेट की कितनी महत्तपूर है उससे इस बास से ही समझा जा सकता है कि अमेरिकी राजपती जो बाउडन की सत्ता आने के बाद उसे जनवरी 21 में USAID की प्रमुक के तौर पर नमंकित किया गया जाज सुरोष को Open Society Foundation के अन्यवाम 35 संगटनों के साथ पावर की बैठक जो है भारत के लिए बेहत चिंता जनक है इससे अधिक आपको बताते दिल्चास बात यह है कि हेंडरी किसिंजर ने उसकी निकटता है जिने मोदी जी के अधीन भारत से सक्तन अफरत है यानि जिन लोगों को प्रधामंती इंदरेंद्र मोदी से दिक्कत है भारत से दिक्कत है उन्हीं लोगों के साथ राहुल गांदी की नजदी की है जो लोग भारत को बिक्सित नहीं देखना चाते हैं उन्हीं लोगों से राहुल गांदी की विए मिलने का किन मपसद क्या ह समन्ता पावर की भारत में बहुत रोची है वह 25 से 27 जुलाई 2022 तक भारत में थी 26 तारिक को उसमें नागरिक समाज के प्रदिर्यों से मुलाकात की और अर्ब संक्यकों के अधिकार की रक्षा पर भासर दिये उसके महत्वपूर चर्चा की और भारत में नागरिक समाज संगट्रों के लिए अमेरिका की निरंतर प्रतिबद्धता का आस्वासन दिया मतलम नागरिक असांती के लिए फंडिंग का अधार बना है राहूल गांदी के राजनेतिक गुरू सैम पित्रोदा और समन्ता पाउर के बीच लंबे समय से निकटता रही है सैम पित्रोदा के समन्ता पाउर की निकटता जो है वो समन्ता पाउर की जाज सुरस से निकटता पीम मोदी को हटाने के लिए जार्ज सोरर्ज की फंडिंग की गोसला समन्ता पावर के साथ राहूल गांदी की बैठेक इन कहानियों को जोड़ कर ये साथ समझा जाता सकता है कि ये सारा खेल भारत में 2024 में होने वाले आम चुनाओ को रभावित करने के लिए अब ही ये साज से रचनी सुरू हो गई है यानि चुनाओ से पहले विदेशी हस्तक चेप की आसंका से इनकार नहीं किया जा सकता है राहूल गांदी में तो अपनी यात्रा गुप्त रखी लेकिन समन्ता पावर 2034-24 अक्टूबर को छेत्री कनेक्टिविटी मंत्र अस्तरिय सीव 5 प्लस 1 के अध्यक्षा करने के लिए उजबेकिस्तान में थी इसका खुलासा उसने सोसल मीडिया की पोस्ट में किया जिसे साब तोर पर आप जा कर देख सकते उसकी सोसल मीडिया पर रहूल गांदी जब अमेरीका के द prejudice पर गया था तब भी उसने भार्त विरोधियों से मुला कात कि थे आपको बता दे रहूल गांदी पियेम मोदी के अमेरीक स्वेकश मेई को अमेरीका पहुंचा था राहूल गांदी ने विदेशी दोरे का उदेश भार्ट को नीचा दिखाना, पियम मोदी और भाश्पा को बदनाम करना और भार्ट में मुसल्मान खत्रे में यही बताना रहता है। और अब डॉलर्ट फंड देनी की बात कही थी। अब राहूल गांदी उसी के करीबी सहयोगी सुनीता बिसोनात के साथ बैशे नगर नजराइक थे। आखिर राहूल गांदी देश पिरोधी लोगों को से क्यों मिलना है। क्या भार्ट को कमजोर करने की जाज सोरोष की साज कंडे को अपना सकते हैं। सुनीता बिसोनात 400 रोज की पतनी दिर जिसने भी पक्षिनेताओं, ठिंक टैंक, पत्रकारों, वकीलों और कारकरताओं के एक नेटवर्क के माध्यम में भारत के आंत्रिक मामलों में दखल देने के लिए एक अरब डॉलर देने का वादा किया है वो यह दूरभाग की पूर है कि राहुल गांधी सत्ता पाने के लिए सत्तक समझावता कर रहे हैं कि अमेरिकी एक्टिविस सुनीता बिसोनात वही है जिलों तीन साल पहले आउध्यम एंट्री से रोक लगा दिया गया था। पस्चमी में व्यापक जमाते ISI साथगाट का हिस्सा है और भारत में सामाजिक बेदबाव के मुद्दे पर बढ़ा चलाकर पीस करना उसका काम है उसके संगठन अने संगठन ने वूमन फार अफगान वीमन को सोर्सेज ओपन सोसाइटी फांडेशन द्वारा बित्त पोस में उन्हें हिंदू मोधी विरोधी भासर देते वे साब देखा जा सकता है इससे यह आसंका दिड़ हो जाती है कि भारत में सत्ता परिवर्तन की मंसा पाए लोगों द्वारा राहूल गांधी तयार किया जाता है अपने सुदीता विस्वनात के साथ राहूल गांधी की त जाहिदीन द्वारा समर्थि संगठन है और राहूल गांधी कॉंग्रेस के युए सिंडर सर्किल के कनेक्शन के बारे में जानकर गंबीर चिंताय होती है चौकाने वाला रहसो दारकन जो है इंगित करता है कि सर्कल के एक सदर्श को सुरोज द्वारा सीधे बित्त पूसि जाती है कि आखिरकार राहूल गांधी क्यों भी देश जाते हिंदू फार हिउमन डाइट्स के संस्तापक सुनीता बिस्मलात एक ऐसी सक्षियत है जिसका कथित तोर पर पाकिस्तान के जमातेस्तान के प्रमुक एक व्यक्त अब्दुलमलिक मुजादीदीन के साथ करीबी स संबन्द है जो भारत में आतंकी हमले में सीधे तोर पर सामिल होने के लिए जाना जाता है मुजाहिद दीद को जो मुजाहिद है उसका भारती प्रवासी संग्टुन का प्रभावस पस्ट है उसके वेबसाइट जो है भारत के खलाप एजंडा के रोप में सेब इंडिया जो चीजे मैं आपको कोट कर रहा हूं उसको सर्च करके आप देख सकते हैं जाकर गोगल कर जिससे आपको अगर मन में कोई डाउट हो या टुकले टुकले गाएं चमचे हैं वो भी आप समझ आएं कि यह चीजे सही हैं इसमें गलती कुछ नहीं है आपको जूट लगे तो करता है कि उसे ISI और खालिस्तानियों से भी बहरा संबंद है इसके साथ ही अन्य संगटनों से भी संबंद हैं उनके भारत ब्योधी होने का उजागर करते हैं अमेरिका में ISI समर्थित खालिस्तानिक गुर्गो बजन सिंग बिंडर और पीटर फ्रेडरिक के साथ एलाइंस जैसे संगटनों के साथ सयोग किया है जोधाज़ाच 14 से पहले से ही भारत के खिलाप कुले तोर पर पैरवी कर रहा है देश के खिलाप प्रतबंदों का समर्थन करता रहा है इन खुलासों से संकेत मिलता है कि अमेरिका में सुनीता विस्वनात और राहुल गांदी की चाकिर कैसे प्राप्त कर सकता है हिंदू पार जूमन राइट्स नामत संगतर किस्ता संस्तापक सुनीता विस्वनात हिंदू के नाम पर हिंदू के खिलाप जूट और प्रोपेगेंटा फिलाने का काम करती है हिंदू बनाम हिंदुत्यों के नरेटू को अभियान चलाकर को भ्रामित करने का काम कर रही है वहीं सुनीता हिंदू देवी देवतां के लिए उल जलूल बाते भी कर दो कभी भगवान शीयों के बनाती एं तो कभी खहती हैं। लेकिन इस सब बात से बल मिल रहा है क्योंकि राहूल गांदी के भासर के स्क्रिप्ट अमेरिका में लिखे जा रही है अमेरिका में राहूल गांदी के कारेकरण में आवाजिकों में से कुछ प्रमुक नाम बता दिया आपको तो फ्रैंक इसलाम, माजिद अली, नियाज खान, जावेज सयद, मुहमद असलम, मिनाज खान, अकील, बहुम्मद, आदी इन नामों को देखने से ऐसा लगता है कि गोया या साहीन बाग की वोटर लिस्ट है लेकिन नहीं, यह उन लोगों के नाम है, जुनों ने राहूल गांदी का अमेरिका में प्रोग्राम अग्राइच कराया इनके ने से कोई काश्मीर के अकटरबाद समर्थक है, यानि के अतंगबाद के समर्थक है अब इससे यह समझना असान हो जाता है कि राहूल गांदी क्यों सनातन सरस्किति क्या मजाक बना रहे है और बस मुसल्मान परिसान है, मुसल्मानों को सेकंड क्लास का स्रेटीजन माया था यही सब गाना गार है राहुल गांदी इससे पहले 2022 में बिटन गए तब उन्हें देश को नीचा दिखाया था लंदन के 2022 का आइडिया फ़र इंडिया कॉंफरेंस में राहुल गांदी जब पहुंचे तो उन्हें कहा था कि देश में ध्रूवी करड़ बढ़ता जा रहा है वेरोजगारी अपने चरम पर है महगाई बढ़ती जा रही है बीजेपी ने देश के हर तरफ कैरिसीन छिड़क गया है बस एक चिनगारी हम सब पर बड़ी समस्या के बीच होओंगे यहां समझने की बात ये है कि राहुल गांदी को कैरिसीन छिड़कने की बात जो कहानी ह वो इस समय BJP के लपेट लिया है। लंदन में भारती लोकतांत और संस्ताओं पर हमला करते हुए राहुल गांदी ने पाकिस्तान प्रोफेसर कमल पुन्मिरीर के साथ मंच साजा किया। राहुल गांदी परचे पाकिस्तान के जन में कमल मुनीर एंबीए दर्सकों से कराया। कमाल मुनीर पाकिस्तान के राश्पति द्वारत दिये जाने वाला राच के समान तमागा इजमाता को समानित किया गया। मुनीर का पाकिस्तान खोपे आजंसी ISI के साथ संपर्ख है इससे प्राप समझ सकते हैं कि दीप स्टेट भार्ट को तबाह करने के लिए किस तरह से भार्ट पर काम कर रहा है एक तरफ रहुल गांदी खड़ा किया गया है, लेफ्ट, लिब्रल गैंग, प्रोपगेंडा फ़लाने में जुट गई है ISI नेट्वर्क के जरिये खालिस्तान मुद्दे को जिन्दा किया गया है जिससे बाहर देश में पुरा उधल पुथल है रहुल गांदी जब भी विदेश जाते हैं तो पता नहीं उन्हें क्या हो जाता वे सारी मरियादा, सारी सहल सीलता, सालिंता, जो है लोकतांतिक सर्म सब बोल जाते हैं अब जब तक देश की जनता ना उनको सुनती है ना समस्ती है तो विदेश में जाकर विलाब करते हैं और भारत के लोकतंत के खत्रे हैं इस तरह की बाते करते हैं। विदेश वासी स्विकार्ड नहीं करेगा। यही राहुल गांदी मात खा जाते हैं वे ऐसे बयान दे रहे हैं जो देश वासी को पसंद नहीं है। वास्टरबाद से लड़ने के लिए सो करोड वार देने के अलान कर चुका है। यह एक बार नहीं बलकि भारत के संपर्वता को कमजोर करने का सुनियोजित पैटर्न है। राहुल गांदी हाल के समय में चीन का जिक्र बार बार करते हैं। चीन भारत में घुसपैट करते हैं। चीनी साइनिक भारती जबानों को पीड़ते हैं, चीन में काफी सद्धावना है, इस तरह के ना जाने कितने बयान लेकिन हाल में ब्रिटन के दोरे पर इनके जबान पी यह बात निकल गई जिसका उन्हें सब बाग दिखाये गया, उन्होंने कहा जैसा रूस में युकरिन न बोरे पर था, उस वक्त यह तैय हुआ था कि जिस तरह ही उक्रेन में आंदोरन खड़ा कर जलेस्कियों प्रदामंत्री मनाया गया, उसी तरह 2024 में पीम मोदी के खलाप आंदोरन खड़ करके राहूल गांदी की ताजपुसी कराए गए गये, राहूल गांदी की मियोकूर क की पठकता कहानी भारत जोड़ो यातरा से सुरू हो गए थी, इसके बाद पठकता के मताबिक पीम मोदी की छर्रभी कराप करने के लिए, बीबीसी डाकुमेंटरी अडानी समो बदनाम करने के लिए हिंडबर्ग रिपोर्ट और एनाई रसर जैसे संस्ताओं पर हमले किये फिर रामतरिक मानस्त के विबात के जर्य हिंदु धर्म को बदनाम करना और खालिस्तान के मुद्ध को हवार दे कर देश में आंदोलन की आग में जोकने की साजिस रची गई, यह सब संग्योग नहीं है, खालिस्तान के नए चंड़ा बाद अब नितपाल सिंग की जो बात के जा, अब आप समझ सकते हैं कि राहुल गांदी जब भी विदेश में जाते हैं आखिरकार यह सब कुछ क्यों हो रहा है, आपको कमेंट बॉक्स में प्रतिक्रिया जरूर लिखेगा, यह स्टोरी आपको बड़ी जरूर लगी हो, लेकिन यह सच है राहुल गांदी का, कि राहुल गांदी सत्ता पाने के लिए देश के खिलाप कुछ भी कर सकते हैं, और देश विरोधी ताकतों से हाथ मिला कर, चाहे हो पाकिस्तान हो, चाहे हो चीन हो, उसकी बड़ाई करने से भी नहीं चुकते, और भारत के खिलाप अगर बस चले, तो उनाटर नेशन में भी